हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मैं नेचर गरीम ब्लॉग मेरे ब्लॉग मेरे फ्रेंड्स आपका स्वाज़त है तो ये बनाए हैं हमने मटर के पराठे गमकस्ता और नरम ना बिल्कु कहीं से तोटे हैं कि इसके लिए मैंने लिया है 200 ग्राम मटर मुच और यी पैयाज अतरक और हरीमिज के कटकर के लिए हैं हुआ तो अब इसको मैं पीस लेंगे दरद्रा तो इसको मैंने दरद्रा पीस लिया है मंतर को। आप देख सकते हैं, कडाई में और लालेंगे, अब इसमें जीरा, एड़ करेंगे, जीरा थोड़ा सा बुन जाएगा, अब उसमें सौंप एड़ करेंगे, तो दोनों अच्छे से बुनने लगे हैं, अब इसमें हरी में चद्रक और प्याश एड़ कर देंगे, यह मैंने मस्टेड ओयल डाला है, आप चाहे तो, दूसरा ओयल भी आप जो यूज़ कर सकते हैं, जो यूज़ करते हैं, वही इसमें डाल सकते हैं, इसे हम चलाते रहें हुए, इस तरह से अगर मटर के परांटे फ्रंगाईज आप बनाओगे, तो आपके परांटे फटेंगी नहीं, अब इसमें हम इसे गोल्डन होने तक थोड़ा सा कच्छपन निकल जाए, जब तक हमें सारी चीजों को अच्छे से पकाना हैं, तो फैंट्स दीवे दीवे अच्छे से पक रही है, अब इसमें हम थोड़ा सा तूटेवल स्पून के बराबर इसमें बेसन एड़ करेंगे, यह मैंने बेसन लिया है, क्योंकि बेसन अभी इसलिए डाला है, क्योंकि यह प्याज और हरीमेच चद्रक के साथ अच्छे से पक जाएगा, यह कच्छा बेसन लिया है मैंने, आप चाहे तो भुना हुए बेसन डाल सकते हैं, लेकिन इसमें भुने हुए बेसन की अवशक्ता नहीं है, इस टाइम डाल दोगे तो आपका बेसन अच्छे से भुन जाएगा, वाइल के साथ, मत्र के साथ, तो कि मटर को अब हमने इसमें मटर डाल दी है मटर को बुनने के लिए तो हम यह प्रोसेस कर रहे हैं इससे मटर भी अच्छे से बुन जाती है मटर का कच्छा पन चला जाता है अब इसमें सारे मसाले में एड कर दोंगी सबसे पहले मैंने हल्दी पाउडर फिर नमक अब इसमें लाल मुच एड कर देंगी अब इसमें चाट मसाला डालेंगी थोड़ा सा तो यह चाट मसाला एड कर दिया है मैंने थोड़ा सा इसमें करम मसाला भी एड कर देंगी हो उस तरह से सारे मसाले हम इसमें कर देंगी जिससे हमारे परांटिया और यह इस टूपिंग से सट भाते हैं कि बेशन को डालने से हमारे पराटे फटेंगे नहीं कि मटर बेशन से अच्छे से चिपक जाती है और हमारे स्टफिंग अच्छे से सैट हो जाती है तो कुछ देर हम इसको चलाते हुए बेशन को अच्छे से भून लेंगे और पकाएंगे तो इसको हम थोड़ी देर के लिए ढखकर रख देंगे अभी तो हमें इसे खुला ही पकाना है जब तक इसका थोड़ा सा अब अब इसको हम डखकर पकाएंगे प्रेंड्स कमसे गम पांच मिनिट तो पांच मिनिट हो चुकी है अब इसका डखकर नकाल लेती हैं आप देख सकते इसका कलर भी एकड़म चेंज हो गया है और हमारी स्टफिंग बनके रेड़ी हो चुकी है अब इसमें धनिया पत्ती एड़ कर देंगी तो इस्टफिंग हमारी बनके एकड़म रेड़ी हो चुकी है परांटों में डालने के लिए अब एक लोई रोटी बनाएंगे हम और स्टफिंग को थोड़ा बीचों बीच में रख कर करेंगल सेप का परांट हम बनाएंगे आप चाहिए तो आपके परांटे में कोई साथ भी सेप गोल भी बना सकते हैं तो मैंने यह वाला सेप दिया है इसमें कि इस तरह से परांटे अच्छी बन जाती हैं कि चार तरफ से मैं इसको अठा दूँगी कि तो यह अच्छी से पैक हो गया है चार तरफ से अब इसको हम बेल लेते हैं कि परांटा बनके हमारा रेडी हो चुका है कि हलकी हास्ति हम ऐसे बेल नहीं है देख आप देख सकते हैं परांटा हमारा कहीं से अब इसको हम उलटते पुलटते हुए कि अच्छे से ओल लगा देंगी परांटा हमारा एक दम फटा नहीं है और एक दम क्रिस्पी और कस्ता अच्छी का रेडी हुआ है कहीं से कहीं तक विलकुल नहीं फटा हुआ है तो इस प्रोसेस से आप बनाएंगे फ्रेंड्स तो आपके मडर के परांटें कि बिलकुल नहीं खटाएंगे तो यह खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं आप इसको वच्छो को या फैमली में कभी भी किसी टाइम बना सकते हैं तो मैं इसको सब कर रही हूं हरी चटनी के और दही मीठी दही के साथ कि इसमें नमक चाट मसाला और मिक्स किया हुआ है मसाला वो मैं इसमें एड़ कर दोंगी दही में और साथ में थोड़ा साथ धन्याव इसमें डाल दोंगी और यह हमारी फाराटी बनके रेडी हो चुके हैं आप देख सकते हैं कितने खास्ता और किस्पी बनी है कि पुल निकाल के भी दिखा देती इसकी स्टपिंग कितने एच्छे से सेट हो चुकी है इसमें वहां पाटा लगलग दिख रहे हैं तो फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आयो तो एक लाइब आप